फिल्म कुछ अलग है ऑफबीट है और सिचुएशन बहुत अलग तरह के हैं इसी हपते सैम बहादूर भी हुई वो एक पेट्रियोटिक फिल्म थी लेकिन ये भी एक बहुत डिफरेंट तरह की फिल्म है जो लोगों को खास्तोर पे ये जो आज की ओडियन्स है आज का जनरेशन है उसको बहुत पसंद आएगा मुझे इसमें रणवीर की एक्टिंग सिर्फ नॉट उन्ली रणवीर रश्मिका रणवीर और अनिल कपूर तीनों ने गजब की एक्टिंग किये और फिल्म का प्लॉट बहुत अलग सा है और जैसा कि डिरेक्टर का इतिहास रहा है कि वह बहुत डिफरेंट तरह की फिल्म करते हैं लेकिन इसमें जो सबसे जादा इंटरवल के पॉइंट पर जो पूरी लडाई दिखाई है वह बहुत सिच्वेशन को अजीब सा करती है क्योंकि वह नाच्रल नहीं लगा है एक अकेला इंसान क्यों लड़ेगा है तारी चीज बहुत अच्छी है लेकिन कुछ चीजें अन्रियलिस्थिक हैं मैं इसको साड़े तीन से चार के बीच पे बस हाफ फे करीब दो घंटे हो गए है बस यह कहूंगा सोफा इस इस रणबीर कपूर इन बीस्ट मोड और जैसा कि पहले थोड़ा डर लग रहा था कि शायद संदीब रेडी वांगा उनकी पहली फिल्म में अर्जोन रेडी और कबीट सिंग बहुती जबर्दस हिट थी लेकिन उनकी भी क्रिटिसिम होई थी कि शायद सेक्सेस फिल्म है इस फिल्म में जो है कि संदीब रेडी वांगा ने एक बहुती अलग फिल्म दी है और इस पे बिल्कुल तो फार मुझे कोई टॉक्सिक मैस्कुलिलिटी नहीं देकी है बस यह है कि एक सिंपल सी कहनी है ल सोफा मेरे बहुत बहुत मजा आ रहा है और मैं यह कहूंगा कि जिन लोगो आपका वीडियो देखेंगे अगर आपने अनिवल के टिकेट अब तक बुक नहीं किया मैंने तो सरफ हावा इंटर्वल तक देखी अभी तक बट आई वुड अर्च पीपल कि जल से जल अपने अपने अनिवल के टिकेट बुक करिये विकॉज यूल भी इन फॉर अस्पेशल स्पेशल ट्रीट आइम शो ऑविसली जो इस जॉनर को पसंग करते हैं वह तो खैर उन्हें पसंग आएगी बट ऐसा नहीं है कि यह कोई फैमिली फिल्म पूरी तरा से नहीं है कबीर सिंग और अर्जोन रेडी दोनों अविसली उनके अंदर अपना एक ट्रॉमा था उसके बावजूद भी कई फैमिलीज ने वह फिल्में देखी हैं और आई होप उनमें लोगों से गुजारिश करूंगा प्लीज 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 जल से जल अपने अनिमिल से क्रिकेट करिये विकाज मैं तो सरफ इंटर्वल तक हूं बड़ जो मजा मुझे अब तक आ रहा है यह आनन्द इस साल बहुत कम बहुत कम अनुवफ करने को मिला है अधिक फिलाल तो यह फिल्म इजली साड़े तीन सार सार तक जो रहा रही है और रंबीर कपूर ऐसा लग रहा है कि यह उनके करियर की सबसे बहतरीन परफॉर्मेंस है अब तक की जैली आध मेरे 15 aura तक वाइस बहुत अच्छी मतलब इसस मांडलurger को हमेशा अंदाज में देखाया जहां वह प्यार कर रहे हैं महब्बत कर रहे हैं लेकिन वह इतनी भेतरीन गण्स भी चला सकते हैं मशीन गन्स में चला सकते हैं इतना भेतरीन एक्षिन कर सकते हैं वो हमें उमीद ही नहीं थी इस माइंड ब्लॉइंग सबसे जादा मुझे रंबीर कपूर के किरदार का एटिटूड पसंद आया और वो उस एटिटूड के साथ जो वो शिकायते आवो डिलिवरी कर रहे हैं या वो किसी बात को रख रहे हैं वो जस्टिफाई होत सान आ रिचस मैन इन आ कंट्री मेरी खुद की भेहन से बहुत जस्टिफाई है या रश्मिका के साथ सबसे अच्छा काम ये किया गया है उनको साउट इंडिन का किरदार दिया गया है हमेशा उनके लहें को लेक tit ile सवाल उठता है जो यहां जस्टिफाई होता है कि वो बहुत conviction है यार आप सोचिए जिस दौर में हम हैं आज की तारीक में जब फिल्म मेकिंगी हम बात करते हैं तो एक घंटा पचास में मतलब कोई भी फिल्म जो नॉर्मल डुरेशन की होती है और दो गञटे की फिल्म हम देख चुके हैं और वो दो गटे कब गुजरे हमें पता नहीं चला दो गटे बहुत बएब बढ़ा वक्त होता है आज की तारी तो इस सो लवली और जिस तरह से संदीप नेडी वांगा ने कबीर सिंखे किरदार को रंबीर सिंखे किरदार की आत्मा में डाला है वो एटिटूट वो स्वैग वो दिखता है मतलब डारेक्शन को लेकर वो इतना इतना कन्विक्शन है उस आदमी के अंदर कियार ये मैं बना रहा हूं तीन घंटा तीस मिनट आज के स्नार्यों में सुलूट तो है मियार अभी तक तो ये लग रहा है यार मैं फिलाल तो उसको पांस में से चार स्टार देना पसंद करूंगा और एक स्टार कहीं कहीं थोड़ा फिल्म को फिल्मी कर दिया गया है खास करके वो जो मशीन गन वगरा दिखाई है एक्शन है और आज की जनरेशन पसंद भी करती है एक्शन के जीएफ से लेकर पुश्पा से लेकर वो दौर आ चुका है लेकिन इसा वरी गूड फ्लूक थैंक यू